सब्सक्राइब तो मैं यूटूब चैनल और प्लेश बेल आइकन तो गेट लेटर्स अपडेट नमबर आप ब्रिक्स एंड कॉंटिटी ऑफ सीमेंट एंड सेंड रुकाइब तो कंस्ट्रक्ट आ वाल 20 मीटर इन लेंग त्री मीटर इन हाइट आज हम देखेंगे कि एक ब्रिक वाल जिसकी लेंग 20 मीटर है और हाइट 3 मीटर है उसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमें कितने ब्रिक्स यूज होंगे और मोटार कितना यूज होगा और जब हम motor calculate करेंगे फिर हम देखेंगे कि उसमें cement और sand कितना use होगा तो पहले हम calculate करेंगे number of bricks तो हमें पता होना चाहिए कि as per specification जो bricks होती है वो दो types की होती है एक होता है modular bricks दूसरा होता है non-modular bricks modular bricks जो है उनका जो standard size है वो है 190 mm by 90 mm by 90 mm और जब हम brick wall construct करते हैं तो उसमें जो हम joint लेते हैं motor का वो हम standard as per specification 10 mm लेते हैं तो with motor अगर हम brick का size देखेंगे तो वो हम उसके dimensions में 10 mm एड़ करते हैं यानि कि जो length है वो ने 190 mm brick की है तो with motor 200 mm हो जाती है width 90 mm है वो 100 हो जाती है और height जो है वो 90 mm है तो वो भी 100 mm हो जाती है तो number of bricks calculate करने के लिए हम क्या करेंगे हम पहले volume of wall देखेंगे तो जो wall हमारा है उसकी length जो है वो 20 meters है और जो height है वो 3 meters है और जो thickness wall की है वो 0.20 meters है तो volume calculate करने के लिए length into breadth into height 20 multiplied by 0.2 multiplied by 3.00 तो वो हमारा आएगा 12.00 cubic meter तो अब हम इसके बाद देखेंगे कि एक brick का volume कितना होगा with motor तो volume of one brick with motor equals to 0.20 multiplied by 0.10 multiplied by 0.10 तो एक brick का जो volume है वो हमारा हो रहा है 0.002 cubic meter तो number of bricks calculate करने के लिए volume of wall divided by volume of one brick with motor तो 12 divided by 0.002 तो वो हमारा आएगा 6000 तो जो हमारी number of bricks इसमें use होगी वो 6000 यूज होगी अब हम करेंगे calculate volume of motor तो volume of motor calculate करने के लिए हम क्या करेंगे हम जो total volume wall का है उसमें से हम volume of bricks minus करेंगे लेकिन हम जो actual size brick का है वो लेंगे यानि कि volume of brick without motor तो volume of wall हम हमें पाता है पहले ही calculate करके रखा हूँ है वो 12 cubic meter है तो हम हम minus करेंगे 6000 bricks का volume तो आएगा 6000 multiplied by 0.19 multiplied by 0.09 multiplied by 0.09 तो जो हम इसको calculate करते हैं तो या आता है 2.77 cube तो जो हमें motor चाहिए वो हमें 2.77 cubic meter जो 2.77 cubic meter है यह हमारा wet quantities है जो हम wall में use करेंगे लेकिन जो हमारी dry quantities है वो इससे ज्यादा use होंगी तो volume of dry quantities निकालने के लिए हमें क्या करना है जो wet quantities है motor के उसको 33% increase करना है तो 33% increase करने के लिए हम इसे 2.77 को हम multiply करेंगे 1.33 से तो आएगा हमारा 3.68 cubic meter हमारी dry quantities चाहिए यानि कि cement और sand अगर हम dry form में लेंगे तो 3.68 cubic meter हमें चाहिए तो अब हम देखेंगे इसमें कि जो cement हमारा है वो कितना use होगा और sand कितना use होगा तो जो motor हमारा है वो हमारा one is to six ratio का है यानि कि one part cement है और जो six parts है वो sand के है तो इसका procedure है पहले जो ratio दिया होगा उसको sum find करना है तो one plus six equals to seven तो जो cement है वो इन seven parts में से एक part है तो one by seven multiplied by three point six eight तो यह आएगा हमारा zero point five two six cubic meter तो जो cement है वो हमें cubic meters में नहीं मिलता है वो हमें bags में मिलता है तो bags में calculate करने के लिए हमें इसको पहले kg में convert करना है हमें पता है कि जो density of cement है वो one four four zero kg per cubic meter है तो जब इसको हम calculate करेंगे तो kg में change करेंगे one four four zero इसको multiply करेंगे तो यहा रहा है हमारा seven five seven point four four kg divided by 50 तो यह bags में convert होगा तो यहाएगा 15.15 bags अब sand जो है वो in seven parts में से six parts sand के है तो वो calculate करने के लिए six by seven multiplied by three point six eight यह हम इसीदे इसको ऐसे कर सकते है कि जो हमारा एक part cement का है जिरो point five two six उसको हम multiply करेंगे six से तो वो आएगा three point one five cube तो सेंड जो है वो हम cubic feet में नॉर्मली लाते हैं तो उसको calculate करने के लिए हम इसको multiply करेंगे 35.31 से तो वो आएगा 11 11.23 cubic feet तो अगर हम देखेंगे तो अगर हम देखेंगे अब number of bricks हमें six thousand चाहिए और जो cement है fifteen point one five bags चाहिए और जो course sand है सेंड जो है हमें 111.23 cubic feet चाहिए होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इसको like भी कीजेगा और share भी कीजेगा ठैंक्यू